हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ आपका दोस्त असीमानंद और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Hamari Bagiya. दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो मुझे आया है सहारनपुर उत्तर प्रदेश से और भेजने वाले हैं Ashvini कुमार जी। Ashvini जी ने अभी हाल ही में बीएड की परीक्षा उत्तीर्ण की है, लेकिन Bagvaani के प्रति उनकी चाहत बहुत पुरानी है। बहुत ही अच्छे तरीके से और वेस्ट मटेरियल में ख़ास तौर से वो Bagvaani करते हैं। वो कुछ ज़्यादा अपने Bagvaani में खर्च नहीं करते, फिर भी उनके घर का हर एक कोना उनके Bagvaani से महक उठा है। उन्होंने मोस्टली पौधे घर के आसपास से कलेक्ट किया है। कुछ ही पौधे हैं जो कि नर्सरी से लाए होंगे। गमले भी बहुत ही थोड़े खरीदे हुए हैं, बाकी मोस्टली हमें वेस्ट मटेरियल ही नज़र आता है। तो चलिए आज Ashvini जी के घर का पूरा वीडियो देखते हैं कि किन-किन चीज़ों से उन्होंने अपने इस Bagvaani को सजाया है। दोस्तों, शुरुआत करते हैं Ashvini जी के घर के ऊपर जो सीढ़ियाँ जा रही है छत पर, तो वहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि कितने सुंदर सुंदर जो गेंदे के फूल है वो इन्होंने लगा रखा है। कुछ तो इसमें मिट्टी के गमले हैं और कुछ जो है पुराने घड़े वगैरह इस तरह के चीज़ों का यूज़ इन्होंने किया है। कई सारे डिब्बे भी इनके पास है, तो कुछ प्लास्टिक के जो गमले हैं वो भी है और कुछ जो वेस्ट पॉलीथीन वगैरह हैं अलग-अलग प्रोडक्ट्स जिसमें आए हुए थे, तो उनका भी यूज़ इन्होंने किया है। कई गमले ऐसे सीमेंट के हैं जो कि उन्होंने घर पर ही खुद तैयार किया है। अधिकतर पौधे उन्होंने कटिंग से लगाए हैं, आसपास से जो भी कटिंग उनको मिल पाती है किसी के घर से, तो वो वहाँ से वो चीज़ लेकर के आते हैं। उनके घर के छत को आप देख ही पा रहे होंगे कि कई सारे टिन का उन्होंने यूज़ किया है और थोड़ा बहुत उसमें पेंट किया तो एकदम से वो चीज़ें खिल उठी। कहीं कट्टों में गार्डनिंग है, कहीं घड़ों में, कहीं प्लास्टिक के डिब्बे में, कहीं टिन में, तो कहीं बैग में, और सारे के सारे इस तरह से जो वेस्ट मटेरियल है उनका बहुत सुंदरता से Ashvini जी ने यूज़ किया है। कुछ लकड़ियों के खांचे से उन्होंने स्टैंड भी तैयार कर दिया और उसी के ऊपर अपने इस वेस्ट मटेरियल के प्लांट को रखा। तो इससे जहां एक और नीचे छत में टच नहीं रहता प्लांट, तो काफ़ी अच्छा रहता है, साफ़ सफाई करने में भी उनको नीचे से झाड़ू आराम से लगा सकते हैं।
कुर्सियाँ वगैरह जो वेस्ट पड़ी हुई होती है या कहीं टूट जाती है तो उसका भी यूज़ ये Bagvaani में करती हैं। कुछ फलों के पौधे हैं तो कुछ सजावटी पौधे, कुछ जड़ी बूटियों के पौधे हैं तो बहुत सारे फूलों के पौधे। कुल मिलाकर के सभी चीज़ें इनके इन garden में हमें नज़र आती है। Bagvaani छत में ही नहीं बल्कि सीढ़ियों में, घर के अंदर, घर के आँगन में और जो भी थोड़ा सा इनके ज़मीन का एरिया है वहाँ सब जगह नज़र आता है। और देखिए बिल्कुल क्लीन है इनका garden, कहीं भी आपको गंदगी नज़र नहीं आ रही होगी। तो ऐसे केवल उन्हीं का garden क्लीन हो सकता है जिनको कि काफ़ी इनका शौक़ होता है। दोस्तों, मैं अक्सर जगह-जगह जाता हूँ, garden भी मुझे अच्छे-अच्छे मिलते हैं, लेकिन मोस्टली जगह पर मैं देखता हूँ कि garden में क्लीनलीनेस की कमी है, पत्ते इधर-उधर बिखरे पड़े हैं तो कहीं पानी जमा हुआ है। तो इस तरह से Bagvaani करते हैं तो देखने में भी गंदा लगता है, बिल्कुल जंगल सा लगता है और कुछ भी फिर अच्छा नहीं लगता। Bagvaani अगर आप करते हैं तो बिल्कुल साफ़ सुथरा होनी चाहिए ताकि दूसरे लोग जब उनको देखें तो उनको भी देख करके मज़ा आए। अदरवाइज़ होता क्या है कि अगर आप गार्डनिंग के शौकीन हैं लेकिन उसको साफ़ सुथरे ढंग से नहीं करते हैं तो खुद आपके घर के लोग ही आपके विरोधी बन जाते हैं। और कई घरों में तो मैंने देखा है कि जो लोग गार्डनिंग करते हैं तो उनके जो पॉट्स वगैरह है उनको उठा करके फेंक दिया जाता है। तो ऐसी स्थिति ना आए इसके लिए आप सभी तरह के चीज़ों का यूज़ करें। वेस्ट मटेरियल का यूज़ कर रहे हैं तो साफ़ सुथरे ढंग से यूज़ करें और अपने छत को बिल्कुल क्लीन रखें। दोस्तों, अगर आप गार्डनिंग को अस्त व्यस्त तरीके से करेंगे तो कई बार कई खतरे भी उत्पन्न होते हैं। हो सकता है कि कीड़े मकोड़े ज़्यादा हो जाए या सांप वगैरह आ जाए, तो इसलिए गार्डनिंग को जो है क्लीन रखना तो ज़रूरी है। साथ ही जो पॉट्स का अरेंजमेंट है वो किस तरह से हो सके थोड़ा सा आपको सोचना पड़ेगा कि आपको काम करने में जिससे आसानी हो और garden में अगर झाड़ू वगैरह लगाना हो तो उसमें भी आपको आसानी हो। पॉट्स अरेंजमेंट बहुत इम्पोर्टेंट है, तो उसके लिए सोचें कि आपके घर के कौन से एरिए में किस तरह के पौधे रखे जा सकते हैं और किस तरीके से रखे जा सकते हैं। दोस्तों, Hamari Bagiya यूट्यूब चैनल के ज़रिए मेरी यही कोशिश होती है कि मैं अलग-अलग लोगों के घरों के गार्डनिंग को आपको दिखाऊं, वो किस तरीके से अपना पॉट अरेंजमेंट कर रहे हैं, कैसे साफ़ सफाई रख रहे हैं, कौन से फूल कहाँ पर लगा रहे हैं या जो भी ऑर्नामेंटल प्लांट्स है उनको किस जगह पर लगाया जा रहा है। तो इन सबसे हमें बहुत अच्छी इंस्पिरेशन मिलती है और हमें भी नए-नए आइडियाज़ मिलते हैं कि अपने घर के मुताबिक हम इन चीज़ों का यूज़ बेस्ट तरीके से कैसे करें।
यहाँ पर Ashvini जी के गार्डन को देख करके आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इनको क्लीन करने में भी कोई ज़्यादा परेशानी नहीं होती होगी, जिस तरीके से उन्होंने पॉट का अरेंजमेंट किया है। तो आप भी इस तरीके से कर सकते हैं। साथ ही अगर ज़मीन पे गार्डनिंग है तो वहाँ भी आप इसी तरह से क्लीनलीनेस का थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं। हालांकि ज़मीन में घास फूस बहुत जल्दी जल्दी उगाती है, फिर भी कोशिश करें कि बीच बीच में आप जो है निराई गुड़ाई उसमें करते रहे। पॉट की गार्डनिंग में साफ़ सफाई का ध्यान रखना काफ़ी आसान होता है। बस ये है कि उसमें बीच बीच में आपको कुछ ना कुछ liquid fertilizer वगैरह डालते रहना होता है, क्योंकि उसमें मिट्टी बहुत कम होती है, तो पौधे को जो पोषक तत्व की कमी ना हो तो उसके लिए बार-बार आपको कुछ ना कुछ उसे देते रहना पड़ता है। लेकिन जो ज़मीन की गार्डनिंग है तो उसमें आपको बार-बार कोई खाद देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ज़मीन से ही जो उसकी जड़ें हैं वो ले लेती हैं सारे पोषक तत्वों को, क्योंकि जड़ें दूर-दूर तक फैल जाती है। लेकिन एक समस्या उसमें ये भी है कि नीचे घास बहुत उगाते हैं और पौधा बहुत बड़ा हो जाता है, जिससे कि एक ही पौधा बहुत ज़्यादा जगह को घेर लेता है। और इसके अलावा ज़मीन की समस्या भी है। अधिकतर लोगों के पास आजकल घर में इतनी जगह नहीं है कि वो ज़मीन पर गार्डनिंग कर सके। दोस्तों, अगर सच कहूँ तो वेस्ट मटेरियल में जो गार्डनिंग करने का मज़ा है वो महंगे महंगे पॉट्स खरीद करके गार्डनिंग जो करते हैं तो उसमें वो मज़ा नहीं आता, क्योंकि इसमें एक तो जो वेस्ट चीज़ें हैं उसका यूज़ भी अच्छे से हो जाता है और गार्डनिंग भी देखने में यूनिक लगता है। अब देखिए यहाँ पर एक प्लास्टिक के इस डिब्बे के अंदर कितने सारे ये जो ऑरेंज है वो उग रहे हैं और देखने में पौधा कितना अच्छा लग रहा है। तो इस तरह के जो डिब्बे हैं, बाल्टी है, आप इसका यूज़ करें जो पुरानी चीज़ें हो गई है घर में, जो बर्तन हैं, और उसमें थोड़ा सा अगर आप कलर कर देते हैं तो बहुत सुंदर वो चमकने लगती हैं। कई बार जो कबाड़ वाले आपके गली से गुज़रते हैं तो उनके पास भी इस तरह के बहुत सारे पुराने वेस्ट मटेरियल होते हैं जिसमें आप गार्डनिंग कर सकते हैं। तो चाहे तो उनसे भी आप वो वेस्ट मटेरियल ख़रीद सकते हैं, बहुत कम कीमत में वो आपको मिल जाती है। और नीचे से तली वगैरह थोड़ा बहुत फटा होता है, ऐसे वेस्ट मटेरियल उनके पास होते हैं। और गार्डनिंग में तो ऐसे भी हमें तली में छेद करना होता है, तो थोड़ा बहुत फटा हो या पुरानी चीज़ हो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप थोड़ा सा कलर कर देंगे तो वो चीज़ें भी खिल उठेंगी और आपके जो गार्डनिंग है बहुत ही सस्ते में और सुंदर तरीके से तैयार होगी।
दोस्तों, अगर गार्डनिंग को नापसंद किया जाता है आपके घर में तो मैं कहूँगा कि आप सब्जियों से शुरुआत करें। इस समय सर्दियों में बहुत सारी सर्दियों की सब्जियाँ हैं जो आप लगा सकते हैं और इस समय कीड़े मकोड़ों का अटैक भी उनमें बहुत ही कम देखने को मिलता है। तो इस समय की सब्जियाँ आप लगाएं, कुछ साग वगैरह लगाएं, तो जब आप उसका यूज़ करेंगे किचन में तो घर वालों को भी श्योरली धीरे-धीरे अच्छा लगने लगेगा और उसके आसपास कुछ फूल भी आप लगाना शुरू कर दें। तो इस तरीके से धीरे-धीरे गार्डनिंग को आप अपना सकते हैं। शुरुआत में कोई भी महंगे महंगे पॉट या प्लांट खरीदने की आपको ज़रूरत नहीं है। जो आसपास की चीज़ें हैं बस उन्हीं का यूज़ करके आप गार्डन को तैयार करें और देखें कि आप किस तरीके से पौधों को उगा पा रहे हैं। एक बार आप इस तरीके से शुरू करेंगे तो बाकी चीज़ें अपने आप फिर आपके पास आती जाएगी और फिर गार्डनिंग से कभी भी हताश नहीं होना पड़ेगा। दोस्तों, अगर आप नए गार्डनर हैं तो कभी भी ऑनलाइन प्लांट्स को ना ख़रीदें, क्योंकि उसको ख़रीद करके फिर बचा पाना आपके लिए काफ़ी मुश्किल हो जाएगा और फिर उसमें आपका नुकसान होगा। और साथ ही जो है नर्सरी से भी आप महंगे प्लांट्स ना ख़रीदें, बल्कि जो प्लांट्स कम रेट में मिलते हैं या आसपास से आपको फ्री में मिल जाए या कटिंग से उगा सके तो उन्हीं को ही आप लगाइए और धीरे-धीरे जैसे जैसे आप सीखते जाएंगे तो उसके बाद आपके प्लांट्स की चॉइस भी बढ़ती जाएगी और आपके गार्डनिंग भी अच्छी होती जाएगी। उम्मीद है दोस्तों मेरी बातें और Ashvini जी का जो गार्डन है आपको दोनों ही अच्छी लगी होगी और अब आप भी जो है अपने घर में इस तरीके से कम पैसे में या कम बजट में गार्डनिंग को करने के लिए सोचेंगे। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए एपिसोड में नए गार्डन के साथ। तब तक के लिए दीजिए विदा और देखते रहिए Hamari Bagiya। नमस्कार।